अरहान वॉनबी है वॉनबी इसको किसी के पीछे लगने के लिए वक्त नहीं लगता उसके पास कोई कामदंदा नहीं होता उसके पास इव यही कामदंदा था कि किस तरह मैं फिशिंग करूँ और रश्मी जैसी शक्सियत मेरे में फसे अरहान ने रश्मी को यूज किया नहीं है और यह लड़का रश्मी के लाइक नहीं है वाहिद भाई आप समझाइए हम किस तरह सपर्ट करें एपना है कम और मेरी बहन है चोटी बहन मांता हो मैं उसको और परिवार में सपोर्ट नाम नहीं आता है बाई डिफॉल आजाता है तो रश्मी को सपोर्ट कैसे कर अब फोग कर रियं को जारा हमार कि तो गलत बोलना और अगर अच्छा कर रही है तो डिफिनिटली अच्छा करना वह प्रश्मी अन्सटेश में लिए अच्छ बाइशनिक है जिसलिए उसके रिए कि अच्छ बताओ, तो बर्शमी आप एक प्लाइशनिक जहां पर आपके आपकी जखमों को खुरिदा जाएगा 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 बाकी के निए उसके लिए वो इसलिए गिर सकते हैं तो अच्छा यही होगा कि तुम अवाइड करो लेकिन मैं इस सवाल जो आपका सवाल उसका जवाब भी दूँगा कि मैंने जब इसको मना किया और शी इसको जाना ही है भाई इस वरी इंपोर्टन फो मी आपको जाना है अगर आपको कुछ और अगले स्टेप मिल रहा है आप बिलकुल किया था आपको मैं बताओ यह मेरी धर्म पत्नी मेरे साइड में हमारी अनुवर्सरी थी और तब मैं अरहान से पहली बार मिला तब अरहान को रश्मी ने पाटी में लाया था जो कि बेरल मेंशन सहारा होटल में वहाँ पर तो आपको अशॉक्छ और सप्राइज क्योंकि उस पाटी में मेरे और भी कई दोस्ते जिन्होंने मुझे साइड में ले जाके कहा कि रश्मी के साथ यह लड़का क्या कर रहा है कि यह लड़का थीक नहीं है और यह लड़का रश्मी के लाइक नहीं है वाहिद भाई आप समझाईए अगर आगे जाके कुछ उल्टा सीधा तेरे सामने आता है तो समझ लेना मेरा हाथ होगा तेरे गाल होंगे यह मैंने उसको उसी रात समझा दिया था लेकिन तब तब बहुत नए थे यह लोग बहुत सी बाते जो खुली है बाद में वो समय तक नहीं खुल के आई थी मेरे दोस्तों ने भी जो मुझे कहना चाहा शायद उस रात को नहीं कह पाए वो लेकिन बहराल जब वो एक रिलेशन शुरू हो गया था तो उस चीज के बीच में आना मु कीक्पष से बोलूँगा अर्हान ने रश्मी को यूज किया क्योंके उसको जडरूवत यह कंदे की अरम ने अपना प्लाइं के प्लाइब वैड़ इस पर विंछे बताईये कौन है बिच बॉस क्वाइं और यह बिच बटाउनी है कौन हैं बिच बिच बंचु लेगा why will Arhan enter big boss why not why Dhali Khan नेयर मेरा तो कम से कम उस्से ज़्यादा नाम है लेकिन Arhan को एक platform चाहिए था Arhan ने use किया रश्मी को Arhan achieved what he wanted रश्मी को धीरे धीरे ये बात पता चलने लगी दोस्तों के दौरा हाला कि हम contact नहीं कर सकते थे रश्मी को because आप जानती है कि Big Boss के अंदर हमारे एंट्री नहीं है लेकिन जो हुआ मैंने कहा रश्मी के पस्नल लाइफ के लिए और हमारे जैसे लोगों के लिए जो उनके परिवार के सदस्य है उनके लिए बहुत अच्छा हुआ I thanks Color for this I thank Salman भाई for this I thank the entire team of Big Boss I thank the PR of रश्मी देसाई पस्नल प्यार जेविता और गुपता जो ने बहुत अच्छे तरीके से रश्मी को convince किया लेकिन रश्मी के बारे में जिसतर की बात हो रही थी कि उनको कोई support नहीं कर रहा था तो आप भी उनके काफी करीबी है लेकिन रश्मी को अर्हान के पास क्यों जाना पड़ा मदद देने के लिए देखिए मैं भाई हूँ मैं एक हद तक उसको support कर सकता हूँ एक लड़की को भाई के कंदे से जादा दूसरे emotions attachment चाहिए आप लड़कें आप नहीं समझ पाएंगे लेकिन एक लड़की जो एक emotional होती है वो एक emotions भाई के साथ उतने नहीं share कर सकती जो अपने boyfriend और अपने husband के साथ share कर सकती है to be honest रश्मी ने वो कंदा जो उसको चाहिए था वो अर्हान से मिला उसको अर्हान ने उसको काफी blindly रखा अर्हान ने अपने personal life को उसके साथ share नहीं किया अर्हान कहां से आता है क्यों आता है ये रश्मी को पता होने नहीं दिया एक get together में वो लोग मिले और अर्हान उनके पीछे पढ़ गया और messages चालू हो गया और WhatsApp चाटिंग आजकर technology बहुत fast है मेरे दोस्त पहले जैसा नहीं है कि एक लड़की को पटाने के लिए आपको दो दो तीन तीन मेन इंतिजार करना पड़ता था उसके नाम पूछने के लिए आज technology तनी fast है कि मुझे अगर कोई लड़की पसंदे तो मैं Google search करूँगा उसके पूरी history मेरे पास आजाएगी और अरहान वॉनबी है वॉनबी इसको किसी के पीछे लगने के लिए वक नहीं लगता उसके पास कोई काम दंदा नहीं होता उसके पास इव यही काम दंदा था कि किस तरह मैं fishing करूँ और रश्मी जैसी शक्सियत मेरे मेरे में पसे और रश्मी एमोशनल थी वो फज गई मैंने कहा उसको बिल्कुल देखे मेरी बहन है वो मैं उसको गलत हातों में जाने नहीं दिन गए लेकिन एक तरह मैं भी मजबूर हो जाता हूं जब दो लड़का लड़की बोलते कि मैं प्यार करता हूं और मैं प्यार करती हूं तो मैं वहां कमजोर पढ़ गया मैं उस रात पो भी रश्मी को पूचा मेरी अनिवर्सरी वाली रात में उस पाटी में की रश्मी वाट इस और यही देखने को मिला कि जैसे समय बीता और उसके तुरंट बाद मेरे कहल से कम डिस्टेंस था मेहना दो मेने के बाद ही बिग बॉस हो गया और उसके बाद इतनी चीजे मेरे सामने आई कि मैं हैरान हो गया कि यह शक्स है कौन और कई दोस्तों ने कई मेरे वाइफ के सहील बोला है भाई वी वर स्केड एक भाई बहन के बीच में आने को लोग डरते हैं मेरा रिलेशन रश्मी के साथ एक बिल्कुल वैसा है जैसा मेरी सगी बहन के साथ है शायद वो डर रही थी लेकिन जब उनको प्लैटफॉर्म मिला जब उन्होंने देखा कि अरहान इतना राइफ में नहीं होना चाहिए तब भी मैंने कई ट्वीट किये कि अगर रश्मी उसके साथ है तो आम नोबडी टू से अनीधिंग लेकिर अगर जब रश्मी बोल देगी कि मैं उसके साथ नहीं रहना चाहती तो अरहान क्या सॉरी टू यूज दिस वर्ड अरहान का बाब करने लगा वाद मी कैसे रस्ते में आ गेतिया रस्ते में जिसका इधर बैठा उल्लकी रस्ते में आ सकती है इसे बिल्गक्ला बोलते ना यह इल्साम जो इसने लगा है सरषख गल्थ है और यह तस आपने आपको बचाने के लिए जब पहलवान कुछी लड़ने उतरता है म कि अपड़कर न समझी zam equivalent इना समझी होता है है अपकोस मैंने इसके बाद उसके साबने आ इपूरी बाते हैं लेकिन जा गलत हो रहा है इस्तिमिर साथ के लाइस में अनृ-बादे को चुपाई गई उसके बाद रश्मी ने उन जो सामने लाई गई उनके प्यारों उसके दौरा उनके अपने लोहों के दौरा कि भाई ये चीजे हैं अगर ये सब चीज के बावजूद अगर तुम एकसेप करती हो तो तुम्हारी लाइफ है लेकिन रश्मी ने सही सोचा कि भाई नहीं यह मुझे नहीं करना चाहिए सही सो में जाने के लिए भी रश्मी का ही दीजिया कि लगता है रश्मी को भी जरूरत थी कि इसकी बीग बॉस में जाने के लिए याल जो रश्मी ने एक Parmip कई का क्या होता है मेरी दोस्ते हुए सार आट टूर्स नहीं नहीं युञा базा ने रश्मी फ़िता है तो बुथ वोट दूसरा शुरू भी होता है तुछ भाय वाला रेशन्शिफ उस्ट जाया है रूठीन है मुझे रश्मी से मिलुआ है सना कान ने पर रुटे से बड़े पाटी में रश्मी से मिले तहे हैं और वहाँ पर हमारे दोस्ती हुई बहुत सुल्जी लड़की बहुत सभ्य ल अच्छी दोस्त मेरी वाइब डिजाइनर है तो उनसे कभी कपड़ों को खरीद फरोग थुआ उनके साथ तो उस तरकीबर पांच साल हो गया होगी चार गया पांच साल पांच साल से मैं उनको जानता हूं और मेरी बहन एक है सगी वो मेरे साथ नहीं रहती हो शादी कंदी के सबसे पहली बात डिजर्व तूविन के मैं जवाब देता हूं उसकी सच्चाई जो शुरू से अपने आपको रखा है अगर वो किसी से प्यार करती थी तो करती थी और जब नहीं करती है तो नहीं करती है यह उनस्टी उसके आप समझे एक लड़की को जो सपोर्ट और रश्मी डिजर्व तूविन करती है और जहां तक उसकी बड़े की बात है रश्मी ने पिछले साल बहुत अपसे डाउद में गुजा रहा है मैं बगवान से चाहूंगा कि आने वाला ये साल उसके लिए बहुत अच्छा हो आने वाले समय में उसको काफी शोज मिलें क काफी फिल्में मिलें और जो उसकी एक ख्वाब है एक अपना प्रड़क्शन हाउस खुलने का वह ख्वाब उसका पूरा हो ऐसा मैं बगवान से चाहूंगा ऐसे ही और वीडियो के लिए आप जुड़े रहिए पोस्ट पूल न्यूस और मीडिया के साथ अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेच को लाइक कीजिए और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे च